अस्सलाम वालेकुम। तो जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, आज हम आपको मक्के की रोटी बनाना बताएँगे। आप भी सोच रहे होंगे मक्के की रोटी, तो देखिए ये हम अपने तरीके से आपको बताएँगे। इसके लिए हमने प्याज और हरी मिर्च चॉप कर लिए, फाइनली चॉप होनी चाहिए। फिर इसमें हमने तकरीबन एक कप भर के मक्के का आटा ऐड किया है। पहले इसे अच्छे से छान लेना है और इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा भी ऐड करिएगा, गेहूं का आटा ज़रूर ऐड करिएगा। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग जाएगा। थोड़ी सी अजवाइन डालिए, हरा धनिया है तो हरा धनिया भी डाल दीजिए, साथ में चाट मसाला ऐड कर दीजिए। फिर इन सब चीज़ों को बहुत अच्छे से मिला लीजिए और इसे ल्यूक वार्म यानी गुनगुना पानी, उससे इसका डो बनाना है। सेमी लिक्विड डो होगा ये, रोटी के लिए जैसे आटा गूंथते हैं उस तरह नहीं होना चाहिए। तो अभी हम आपको दिखाते हैं इसे कितना पतला रखना है। तो इसकी थिकनेस इतनी होनी चाहिए। इसे हम बेल के नहीं बनाएंगे, इसे हम हाथ से डायरेक्टली तवे पे अप्लाई करेंगे पानी की हेल्प से। तो एक नॉन स्टिक पैन को हमने प्रीहीट कर लिया और थोड़ा सा इस पर घी अप्लाई किया। अब हाथ में पानी लगा के इसे इस तरह से प्रेस करते हुए फैला दीजिए। फ्लेम इस वक्त मीडियम टू स्लो रखिएगा। जितना बड़ा साइज़ आपको चाहिए, पानी के हेल्प से ही ये फैलेगी। तो थोड़ा थोड़ा पानी लगाते हुए प्रेस करते हुए इसे बना लीजिए। ये देखिए जिस तरह से हम बना रहे हैं, आप ऐसे ही करिएगा। मक्के की रोटी बेलना थोड़ा सा टिपिकल काम है, बनती तो बेल के ही है, लेकिन इस तरह से आप बनाएंगे तो ये जल्दी बन जाएगी और इजीली तो बनेगी ही, और टेस्ट भी इसका बहुत अच्छा आएगा। तो सर्दियां आ गई हैं, तो सर्दियों की मक्का बाजरा ख़ास सौगात है और ये हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है, तो आप लोग इसे ज़रूर यूज़ किया करिए। तो ये देखिए एक तरफ ये अच्छे से पक गई है। अब हम इसका साइड चेंज कर देते हैं। स्लोली स्लोली इसे प्रेस करके पकाइए जब तक कि इस पर एक अच्छा सा कलर ना आ जाए और वो अच्छे से पक ना जाए। आप चाहिए तो इस पर थोड़ा सा बटर या घी भी अप्लाई कर सकते हैं।
टाइम टेकिंग है, पर बन के बहुत अच्छी तैयार होती है और टेस्ट जब आप बनाएँगे तब पता चलेगा। तो ये देखिए, हमारी मज़ेदार सी मक्के की रोटी बन के तैयार है। बहुत प्यारा सा इस पर कलर आ गया है और ख़ुशबू भी बहुत ही लाजवाब आ रही है। इसे हमने निकाल लिया है और इस तरह से हमारे पास वायर गॉज है, उसके ऊपर हमने रोटी रखी और थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर देने के लिए इसे हमने दोनों साइड से अलट पलट के मीडियम फ्लेम पे पका लिया। और ये रोटी तैयार है, इसे हमने टमाटर की चटनी के साथ सर्व किया है।
रियली ये सही में बहुत ही टेस्टी थी। तो यहाँ पास मैं पापा को सर्व कर रही हूँ और पापा को तो ये बहुत पसंद है। हम लोग प्लेन नहीं खाते तो इसलिए मम्मी इसको थोड़ा सा स्पाइसी टच दे देती हैं, बट पापा को ये प्लेन ही पसंद है। पापा विंटर्स में मक्का और बाजरा पसंद करते हैं ज़्यादा। तो चलिए फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो में। आप लोग भी वैसे इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.